नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल जिसका नाम है TECHNICAL T.O. दोस्तों, हम यहाँ North Central Railway wagon repair workshop Jhansi की जो अप्रेंटिस निकली हुई है उसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों, अप्रेंटिस एक प्रकार की ट्रेनिंग होती है जिसमें कि आपको किसी प्राइवेट किसी प्राइवेट कंपनी या गवर्नमेंट कंपनी में छः माह, एक वर्ष या दो वर्ष जो भी उनका ट्रेनिंग पीरियड है या जितने समय की अप्रेंटिस है उतने समय आपको उस जॉब के द्वारा उस जॉब के बारे में ट्रेनिंग दी जाती है। तो दोस्तों, शुरुआत करते हैं। जो बच्चे इस इस अप्रेंटिस के लिए इच्छुक हैं वह एक जून 2020 से 15 जुलाई 2020 तक एम पी ऑनलाइन की वेबसाइट www.mponline.government.in पर जाकर इस हेतु आवेदन कर सकते हैं। अब देखते हैं दोस्तों कौन-कौन से स्टूडेंट या किस किस ट्रेड के स्टूडेंट इसमें एप्लीकेबल होंगे। तो यहाँ पर फिटर हेतु 90 सीट अलॉट की गई है, जिसमें अनरिजर्व की 45 सीट, ओबीसी की 24 सीट, एससी की 14 सीटें और एसटी की 7 सीटें दी हैं। वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक हेतु अनरिजर्व हेतु 25 सीट, ओबीसी हेतु 13 सीट, एससी 8 सीट, एसटी 4 सीट, कुल 50 सीटें हैं। Mechanic machine and tool maintenance हेतु 6 सीट अनरिजर्व, ओबीसी हेतु 4, एससी 2, एसटी 1, कुल 13 सीटें। मशीनिस्ट हेतु 6 सीट अनरिजर्व, 3 ओबीसी, 2 एससी, 1 एसटी, कुल 12 सीटें। पेंटर हेतु 8 अनरिजर्व, 5, 5 सीटें ओबीसी, 2 सीटें एससी, एक सीट, एक सीट एसटी, कुल 16 सीटें। इलेक्ट्रीशियन हेतु 6 अनरिजर्व, 3 ओबीसी, 2 एससी, एसटी 1, टोटल 12 सीटें। स्टेनोग्राफर हिंदी हेतु 2 अनरिजर्व, 1 ओबीसी, एससी की एससी और एसटी हेतु इसमें कोई सीट नहीं है, कुल इसमें 3 सीटें निकली हुई है। अब दोस्तों बात करें कि कितने समय हेतु यह, कितने समय की यह अप्रेंटिस है, तो ये जो सारी ट्रेड दिए हुई है सभी हेतु एक वर्ष की अप्रेंटिस के हेतु आवेदन मांगा गया है। यहाँ पे दोस्तों रिजर्वेशन रूल दिए हुए हैं, इसका जो पीडीएफ है आप जिसे आप आराम से बैठ के पढ़ सकते हैं। यह पीडीएफ आपको हमारी जो TELEGRAM LINK है उसमें मिल जाएगा। आगे बढ़े दोस्तों तो बात करते हैं ट्रेनिंग पीरियड और ट्रेनिंग प्लेस की। तो दोस्तों जो ट्रेनिंग पीरियड है वह एक वर्ष का होगा और यह ट्रेनिंग आपको North Central Railway wagon repair workshop Jhansi में दी जाएगी। एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट 15 जो एज जो कैंडिडेट है उसे 1 दिसंबर 2019 तक 15 वर्ष की आयु कंप्लीट कर चुकी होनी चाहिए और उसकी अधिकतम आयु 24 वर्ष होनी चाहिए। यदि एस टी एस सी वाले जो कैंडिडेट हैं उन्हें अपर एज में 5 वर्ष की छूट है और ओबीसी वाले जो कैंडिडेट हैं उन्हें 3 वर्ष की छूट है।
जो दिव्यांग छात्र हैं उन्हें दस दस वर्ष की अपर लिमिट में छूट दी गई है। बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो जो कैंडिडेट जो अप्लाई कर रहा है उसे दसवीं कम से कम 50 परसेंट के साथ उत्तीर्ण होनी चाहिए और साथ ही साथ उसे रिलेवेंट फील्ड में आईटीआई का सर्टिफिकेट चाहिए होगा एनसीवीटी का। आगे बात करें दोस्तों, स्टाइफंड जो मिलेगा वह हाँ, जो अप्रेंटिस होती है दोस्तों उसमें स्टाइफंड दिया जाता है। स्टाइफंड आपको पैसे के रूप में दिया जाता है, रुपयों के रूप में दिया जाता है और कुछ अगर कंपनी चाहे तो कुछ सुविधाएं आपको रहने खाने की दे सकती हैं। तो इसमें स्टाइफंड जो भी होगा दोस्तों वो रेलवे बोर्ड के जो नियम है उस अनुसार दिया जाएगा। बात करें फ़ीस की, तो जो फीस है एप्लीकेशन फ़ीस सौ रुपये है, आपको पोर्टल चार्ज सत्तर रुपये लगेगा और जो भी जीएसटी का टैक्स लगेगा। ठीक है दोस्तों, दिव्यांग छात्रों और दिव्यांग छात्रों और गर्ल्स के लिए कोई भी कोई भी जो फीस है वो नहीं लगेगी, लेकिन उन्हें भी पोर्टल चार्ज सत्तर रुपये और जीएसटी चार्ज देना होगा। ठीक है, अगर आपको एप्लीकेशन करना है तो आप ऑफिस जो W W dot M P online dot government dot in पर जाकर एप्लीकेशन कर सकते हैं। आगे बढ़े दोस्तों, तो जो सिलेक्शन प्रोसीजर है, सिलेक्शन प्रोसीजर में आपके जो एक मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी, यह मेरिट लिस्ट के अनुसार ही आपको सिलेक्शन मिलेगा। इसमें कोई भी रिटन टेस्ट और कोई भी ओरल एग्जामिनेशन नहीं होगा। यह जो मेरिट लिस्ट बनेगी वो आपके दसवीं के प्रतिशत और जो आपका आईटीआई सर्टिफिकेट प्रतिशत है उसके एवरेज परसेंटेज से बनेगी, दोनों के एवरेज परसेंटेज बनाकर बनेगी। आगे जानकारी लें दोस्तों, तो एग्रीमेंट ऑफ ट्रेनिंग जो होगा आप इसे आप इसे पूरा पढ़ सकते हैं। आगे बढ़ें दोस्तों, तो टाइम जो है अप्लाई अप्लाई करने का वह आपको मैंने बता चुका हूँ। ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है एक एक जून से स्टार्ट हो चुके हैं और 15 जुलाई 2020 इसकी लास्ट डेट है।